नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत आपका स्वागत है, अभिनंदन है। allahabad विश्वविद्यालय के नवप्रवेशी छात्र छात्राओं के मन में सबसे बड़ा सवाल चल रहा है कि कितनी सीटों पे Admission हुए हैं और कितनी सीटें अभी खाली हैं, क्योंकि कॉलेज भी धीरे धीरे हमको ललचा रहा है। वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो को पूरा देखने के साथ साथ एक सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन पे पिछला वीडियो आज सुबह का मैंने डाला था और आप सारे वीडियो को देखा करिए, आपके लिए कोई भी वीडियो हल्के में नहीं रहता और मैं हल्की बातें करता भी नहीं हूँ। आप अगर मिस कर देंगे तो आप खुद ही मिस हो जाएंगे और आप एकदम फिस हो जाएंगे। तो सारी वीडियो को देखा करिए, वरना जितना एटम बम यहाँ से मैं छोड़ता हूँ, अगर मिसाइल मेरी आप नहीं संभाल पाएंगे, एक बार जान लीजिए। तो ये सारी बातें अच्छी हैं। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि कितने सीटों पे Admission अभी तक allahabad विश्वविद्यालय में हो चुका है। इसके पहले सफ़र की हद है वहाँ तक कि कुछ निशान रहे, सफ़र की हद है कि वहाँ तक कुछ निशान रहे, चले चलो कि जहाँ तक ये आसमान रहे, ये क्या उठाए कदम और आ गई मंजिल, ये क्या उठाए कदम और आ गई मंजिल, मज़ा तो तब है कि पैरों में कुछ थकान रहे। यानी कि आपके Admission का मज़ा तब है जब आप बहुत बेसब्री से Admission का इंतज़ार कर रहे हैं और तब आपको उम्मीद भी ना हो, तब आपको Admission मिल जाए। तो ये बातें बहुत हैं। इस वीडियो में यही आपको बताने वाला हूँ कि मेन कैंपस बहुत बड़ी अपडेट आपके लिए, बहुत बड़ी खुशखबरी आपके लिए कि कैंपस में Admission नहीं हो रहा है। Admission का मतलब ये है, एक छात्रों को बुलाया जा रहा है, छात्र आ भी रहे हैं, लेकिन उतनी बड़ी संख्या में छात्र Admission नहीं ले रहे हैं। अगर जितने को बुलाया गया उसमें से अभी 50% ही Admission छात्र ले रहे हैं। तो अभी की बात मैं बात करता हूं कि बीए में कुल कितने Admission हुए हैं। बहुत ध्यान से देखिएगा, सारे बच्चे सभी बहुत बेसब्री से इंतजार इस वीडियो का कर रहे थे कि कितने कितने Admission हो चुके हैं। इसकी अपडेट मैं आपको देता हूँ। आज तक के आज तक यानी कि 19 तारीख तक, यानी 19 तारीख तक कितने Admission हो चुके हैं। जो आज वाली कट ऑफ थी उसकी मैं बात नहीं करूँगा, लेकिन अभी तक बीए में लगभग 710 दाखिले हो चुके हैं, यानी 710 Admission in BA courses, 710 यानी 710 in all category. BA LLB में टोटल मैं बता रहा हूँ कैटेगरी वाइज, और मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन इसमें बीए में अभी तक ऑल कैटेगरी की कट ऑफ आई है, तो इसमें बीए में लगभग 710 Admission ऑल कैटेगरी में हो चुके हैं। बीए एलएलबी में कुल मिलाकर के 150 सीटें मेन कैंपस की हैं, जिसमें 74 Admission सभी हो चुके हैं। अभी भी यहाँ से लगभग 80 सीटें खाली हैं, तो कट ऑफ नीचे जाएगी और एकदम स्वाभाविक है कि कट ऑफ नीचे जाएगी। बस आपको इसका इंतजार करना है कि कट ऑफ कब नीचे जाएगी, इसका आप वेट करते रहिए। बी एल एल बी में लगभग 74 सीटें अभी तक भरी हुई हैं। बीकॉम में लगभग 230 सीटों पे Admission हो चुका है, यानी 230 सीट्स इन बीकॉम इन ओवरऑल 757 सीट्स में, यानी 700 लगभग 750 सीटें हैं बीकॉम की, आ, उसमें से लगभग 230 सीटों पे बीकॉम में Admission हो चुका है।
बीएफए कोर्स है आपका, अगर यानी बीएफए में कुल मिला के सिक्सटी एडमिशन्स हो चुके हैं, यानी साठ दाखिले बीएफए में हो चुके हैं। सीटें बहुत कम हैं तो कट ऑफ गिरने के चांसेज नहीं हैं। और बीपीए में कुल मिलाकर के चौबीस एडमिशन यानी twenty four admissions in BPA course. और बीएससी बायो की अगर बात करें तो बीएससी बायोलॉजी में नाइन्टी टू एडमिशन्स हुए, यानी बानवे एडमिशन बीएससी बायो में हुए हैं। और बीएससी होम साइंस में कुल मिलाकर के इक्कीस एडमिशन यानी twenty one admissions in BSc home science. इसमें अट्ठावन सीटें हैं बीएससी होम साइंस में, इसमें लड़कियाँ नहीं आ रहे हैं, सीटियाँ पूरी खाली चली जा रही है, ऑल कैटेगरी से लेकर सब कैटेगरी को पूरा बुला दे रहे हैं, एडमिशन ही नहीं हो रहा है, क्या किया जा सकता है। बीएससी मैथमेटिक्स में अभी तक आप जान लीजिए वन ट्वेंटी वन सीट्स पे एडमिशन हुआ है। अभी आप किस, आपको बता रहा हूँ ना कि कट ऑफ इतनी नीचे जाएगी कि आप जीवन में उतना सोचे नहीं रहेंगे। आप बस यहीं से जुड़े रहिए और आपको मैं लगातार ऐसा डोज दे रहा हूँ, डोज ऐसे देता रहूँगा कि आपका उत्साह बढ़ा रहेगा। आप मेरे रहते हुए कभी भी डिमोटिवेट नहीं हो सकते, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये मेरी जिम्मेदारी है। अगर आप मुझे देखकर, मुझे सुनकर यहाँ पे आ रहे हैं, इस जर्नी को आप तय कर रहे हैं, तो पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं आपकी लेता हूँ। तो ये सीटों का पूरा दाखिला है, सीटों का पूरा विवरण है कि इतने सीटों पे एडमिशन हो चुका है। अब जाके आप पुराना वीडियो स्क्रॉल करिए, नहीं तो कमेंट बॉक्स में मैं उस वीडियो की लिंक दे दे रहा हूँ कि किस कोर्स में कितनी सीटें हैं। ऐसे आपको मुँह जबानी बता दे रहा हूँ, तो आप उससे आप कैलकुलेटिंग कर लेंगे। बीए में छियालीस सौ साठ सीटें हैं, यानी फोर्टी सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सिक्स में अभी तक सात सौ एडमिशन हुए हैं। बी एल एल बी में एक सौ पचास सीटों पे अभी तक चौहत्तर एडमिशन हुए हैं, यानी सेवेंटी फोर एडमिशन्स। बी कॉम में लगभग सात सौ तेईस सीटें, यानी सेवन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री सीट्स में two hundred twenty three admission हुए हैं। B F A B P A का तो छोटा मोटा मामला रहता है। बी एस सी बायो में लगभग साढ़े तीन सौ सीटें हैं मेन कैंपस में, तो इसमें अभी तक नाइन्टी टू एडमिशन्स हुए हैं। बी एस सी होम साइंस में फिफ्टी एट सीट्स पे ट्वेंटी वन एडमिशन हुए हैं और बी एस सी मैथमेटिक्स यानी कि साढ़े सात सौ सीटें हैं इसमें, वहाँ पे अभी वन ट्वेंटी वन ही एडमिशन, मतलब वन ट्वेंटी वन एडमिशन अभी तक हुए हैं। ये बातें हुई, खुशियाँ मनाइए क्योंकि बहुत बड़ी खुशखबरी है। चपक के इसको शेयर करिए और सब्सक्राइब भी करवाइए अब चैनल को। अब आपसे भी मैं कुछ मांग रहा हूँ, चपक के इसको शेयर करिए और उसके बाद देखते रहिए, बस देखते रहिए लगातार यार। आप सब बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। इंस्टाग्राम पे कोई सवाल हो पूछ सकते हैं, रिप्लाई नहीं दे, कॉल मैसेज बिल्कुल मत, कॉल ना करिए, मैसेज आप ठोकिए, मैसेज से मुझे कोई दिक्कत नहीं है, कॉल मत किया करिए बस। ये बातें थी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।